राष्ट्रीय लोकदल खेल प्रकोष्ठ के राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी नीरपाल जी हमारे साथ हैं बातचीत करने के लिए। नीरपाल जी, किसान आंदोलन चल रहा है, ऐसे में राष्ट्रीय लोकदल का क्या रुख है इस आंदोलन को लेकर? क्योंकि लोकदल को भी किसानों की ही पार्टी माना जाता है और एक बड़ा आंदोलन वहाँ चल रहा है। उसके अलावा अब चौधरी राकेश टिकैत हैं, उन्होंने भी 21 तारीख, 21 फरवरी और 26-27 फरवरी को भी एक बड़े आंदोलन की चेतावनी दी है।
राष्ट्रीय लोकदल का और हमारे नेता माननीय Jayant Chaudhary जी का बिल्कुल साफ स्पष्ट आ, आ, किसानों के संगठन को लेके मत है कि किसानों को न्याय मिलना चाहिए। किसानों की जो मांगे हैं वो सरकार को मान लेनी चाहिए। और इसी परिप्रेक्ष्य में हमारे आदरणीय Jayant Chaudhary जी ने आ, केंद्र सरकार के जो है मंत्रीगणों से बातचीत भी की। और ये जो अब मंत्रणा चल रही है किसानों के और आ, मंत्रियों के बीच में, तो इसमें हमारे Jayant Chaudhary जी का भी एक भूमिका है। और मेरे ख्याल से करीब करीब मांगे मान ली गई हैं। पाँच साल का मेरे ख्याल टाइम दिया है जो है सरकार ने किसानों को, और कई चीज़ों पे एमएसपी को सरकार राज़ी हो गई है। चार पांच बिंदुओं पर उड़द की दाल है, मक्का है, तो कई चीज़ों पे जो है तैयार हो गई है सरकार। और मैं समझता हूँ एक दो दिन में किसान अपने घर वापस चले जाएंगे।
अच्छा, दूसरा मैं आपसे सवाल करना चाह रहा था कि चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न दिया गया राज्यसभा में, लेकिन कांग्रेस ने Jayant Chaudhary साहब को बोलने नहीं दिया।
देखिए, उन्होंने अपनी मानसिकता का परिचय दिया है। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि चौधरी चरण सिंह जी धरती पुत्र किसानों के मसीहा उनको वैसे ही नहीं कहा जाता। वो अन्नदाताओं के भी दाता हैं, देवता हैं, जिनको आज सब पूजते हैं। हर किसान की आत्मा में चौधरी चरण सिंह बसते हैं। चौधरी चरण सिंह वो शख्सियत हैं कि आज बड़े से बड़ा नेता कोई भी है, सब उनको इतना मानता है कि उन्होंने जो मार्गदर्शन दिखाया, किसानों को अधिकार से जीना सिखाया, किसानों को अधिकार दिलवाए और किसानों को मान सम्मान दिलवाए, एक पहचान किसानों की कराई, वो चौधरी चरण सिंह जी हैं। तो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी के बारे में इस तरह की कोई टिप्पणी करे या विरोधाभास करे, उसकी जिस उसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। दूसरी चीज़, कांग्रेस की अब तक सरकार रही है, कांग्रेस ने सरकार चलाई है, तो कांग्रेस ने भारत रत्न क्यों नहीं दे दिया? तो उन्होंने अपनी मानसिकता दिखाई है ना। चौधरी साहब के लिए इस तरह की विरोधाभासी करना, मैं समझता हूँ ये कांग्रेस को खाता भी नहीं खोलने देगा। किसान इस चीज़ से इतना नाराज़ हुआ है, चौधरी साहब के उस पर Jayant Chaudhary जी को राज्यसभा में बोलने नहीं दिया गया, वो हल्ला करा इन्होंने।
किसान इतना नाराज़ हुआ है और चौधरी चरण सिंह जी के अनुयायी इतने नाराज़ हुए हैं कि कांग्रेस खाता भी नहीं खोल पाएगी। और कांग्रेस का हसर देखना आप इस लोकसभा चुनाव के बाद क्या होने जा रहा है, ये सबके सामने आ जाएगा।
अच्छा, आप भी अलग हुए हैं गठबंधन से, अब कहीं और भी नेता भी जाने को तैयार हैं, छोड़ रहे हैं, वो भी गठबंधन भी छोड़ रहे हैं, पार्टी भी छोड़ रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप इस पर?
देखिए, इंडिया गठबंधन कुछ पार्टी, स्थानीय पार्टी नेताओं की हठधर्मी और आ, अपने आप को शो करना कि हम आ, सबसे मजबूत हैं, सबसे बड़े हैं, इस कारण इंडिया गठबंधन टूट के कगार पर है। पहले नीतीश जी चले गए, ममता जी अलग हो गई, केजरीवाल जी अलग हो गए, उधर उद्धव ठाकरे जी अलग होने जा रहे हैं और मेरे ख्याल से सभी लोग लोगों ने जो है किनारा कर लिया है। और सबसे बड़ी चीज़ है, देखिए, चुनाव की हवा पश्चिमी उत्तर प्रदेश से चलती है और पश्चिम पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े नेता हैं माननीय Jayant Chaudhary जी, क्योंकि जब भाजपा सत्ता में आई थी, प्रचंड बहुमत में आई थी, तो उसकी लहर भी हमारे यहाँ से, मुजफ्फरनगर से और पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश से चली थी उनकी लहर। तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश की लहर जब चलती है तो इसका संदेश सब जगह जाता है, रुहेलखंड में भी जाता है, बुंदेलखंड में भी जाता है, पूर्व में लखनऊ तक सब जगह पश्चिमी उत्तर प्रदेश का संदेश जाता है। और आज राष्ट्रीय लोकदल सबसे बड़ी पार्टी है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, सबसे मजबूत, ताकतवर और जिसके सबसे लोकप्रिय नेता आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश के माननीय Jayant Chaudhary हैं। चाहे किसान हो, चाहे मजदूर हो, नौजवान हो, कोई भी हो, किसानों के, नौजवानों के सबसे लोकप्रिय नेता आज आज आप आ, मत करा लीजिए कि भाई सबसे लोकप्रिय नेता कौन है, Jayant Chaudhary जी को सब कहेंगे। तो Jayant Chaudhary जी के बगैर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कुछ नहीं है। तो जब Jayant Chaudhary जी के साथ ही ऐसा किया गया तो Jayant Chaudhary जी अलग हो गए। राष्ट्रीय लोकदल जो है अब आ, अपना अलग गठबंधन एनडीए में जाने जा रहा है, तो इसलिए इंडिया गठबंधन का तो हाल <laughs> भगवान ही जाने। और सब किसान, मजदूर, नौजवान अब एक होके चौधरी साहब के नेतृत्व में लड़ेंगे जयंत जी के, और मजबूती से लोकसभा चुनाव लड़ाया जाएगा। सरकार निश्चित तौर से फिर से एनडीए की बनने जा रही है।
अच्छा, औपचारिक घोषणा कब तक हो जाएगी? मतलब साथ कब बैठकर सब चीज़ें बता देंगे भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के नेता?
ये तो बहुत शीघ्र होने जा रहा है। ये तो देखो, तय तो हमारे माननीय नेताजी को करना है, Jayant Chaudhary जी को, कि किस दिन घोषणा होगी, किस दिन वो औपचारिक घोषणा ये गठबंधन की करेंगे।
बाकी जो है हम तो इतना कहना चाहेंगे, हमारे नेताजी ने जो निर्णय लिया है बहुत सोच समझ के लिया है और ख़ास तौर से किसान और युवाओं के हक में लिया है, इसको समझना चाहिए। और जो लोग अनगढ़ बयानबाजी कर रहे हैं इस तरह की, मैं समझता हूं कि आने वाले एक साल के अंदर अंदर आपको दिखाई दे जाएगा और इस परिणाम के सार्थक परिणाम सामने आएंगे, सकारात्मक इस कदम के जो है परिणाम सामने आएंगे। एक साल के अंदर वही लोग जो आज आलोचक हैं, आलोचना कर रहे हैं, वो सब कहेंगे कि Jayant Chaudhary जी ने सही कदम उठाया था। क्योंकि सरकार में रहकर उनके साथ रह, कहते हैं ना लोहे को लोहा काटता है, सरकार में रहकर हम किसानों को जो न्याय दिलवा सकते हैं, युवाओं को, नौजवानों को रोजगार दिलवा सकते हैं, कई मुद्दों पर हम जो है आ, सरकार से सहमति बनवा सकते हैं, सरकार के साथ विचार विमर्श चर्चा कर सकते हैं, तो इससे सकारात्मक परिणाम सामने आते हैं और इसके परिणाम अच्छे देखने को आते हैं। तो हमारे नेताजी ने जो कदम उठाया है, हम जितनी सराहना की जाए कम है। और हम तो, हमने तो आपसे पहले ही कपिल जी कह दिया था, इस गठबंधन से भी पहले, जब तक हमारे नेताजी ने भी कोई इशारा नहीं किया था, मैं तो आपको कह दिया था पहले ही कि जहां Jayant Chaudhary जी हैं हम वहां रहेंगे, Jayant Chaudhary जी का साथ नहीं छोड़ेंगे, हम सब उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर पूरी ताकत के साथ डटे हुए हैं पार्टी को मजबूत करने के लिए।
तो गठबंधन की औपचारिक जो घोषणा है वो जल्दी हो जाएगी, ऐसा कहना है चौधरी नीरपाल सिंह का। इसके अलावा किसान आंदोलन को लेकर भी बातचीत इन्होंने की है। साफ तौर पर कह रहे हैं कि Jayant Chaudhary जो हैं वो किसानों के साथ हैं और उनके हक की लड़ाई वो भी लड़ेंगे। TV9 UP के लिए सहारनपुर से विकास कपिल।